नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है आपका आपके अपने चैनल PATHSHALA WITH KK में। इस वीडियो में मैं चर्चा करूंगा दोस्तों, bihar police के जो बचे हुए दिन हैं एग्जाम होने में, उसमें कैसे अपनी तैयारी किया जाए, किन किन टॉपिक पर विशेष ध्यान दिया जाए। खास करके इस वीडियो में इन दो ही मुद्दों पर मैं बात करूंगा, तो वीडियो में आप शुरू से अंत तक बने रहिएगा। और देखिए, इन दोनों मुद्दों पर मैं इसलिए बात कर रहा हूं क्योंकि एग्ज़ाम में जो अभी आपको समय मिला है उस समय का सदुपयोग करिए। सदुपयोग करेंगे तभी जो है कि आपका रिजल्ट जो है वह बेहतर होगा, है ना। ऐसा नहीं जैसे जो गलती पिछली बार किए थे, क्योंकि पिछली बार भी समय पर्याप्त मिला था, लेकिन आपने तैयारी में कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं कमियां छोड़ी, इस वजह से आपको आखिरी समय में जो है वह ऐसा लगने लगा कि अभी कुछ दिन और समय मिलता और हमारी तैयारी जैसे कि चार से पाँच नंबर और बढ़ता। तो वही गलती को इसमें रिपेयर करना है, मतलब मजबूत करना है। ध्यान से सुनिएगा कैसे क्या करना है, क्या क्या पढ़ना है। तो सबसे पहले जितना आपने तैयारी किया पिछले चार महीनों में, तो आप निरंतर प्रैक्टिस सेट लगा ही रहे थे। अगर नहीं लगा रहे थे, अगर नहीं लगा रहे थे तो इस बार ये गलती ना करिए, प्रैक्टिस सेट पर विशेष फोकस करिए। देखिए, आपने भी देखा है ना, मैंने भी देखा, प्रैक्टिस सेट से बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं, हूबहू आए हैं। तो प्रैक्टिस सेट को हल्के में नहीं लेना है, बिल्कुल प्रैक्टिस सेट रोजाना लगाना है। और हाँ, अगर प्रीवियस ईयर नहीं लगाए हैं आप लोग तो वो भी लगा लीजिएगा। अब बात करते हैं कि कौन-कौन से जो टॉपिक हैं उनको विशेष रूप से पढ़ा जाए। तो ध्यानपूर्वक सुनिएगा दोस्तों, इस वीडियो में मैं पूरी तरह डिटेल में बताऊंगा कि इन्हीं टॉपिकों को क्यों पढ़ना है। क्योंकि देखिए, जब पेपर आया, पेपर हुआ तो आपको भी पता है कि पेपर वायरल हो गया, तो सभी लोगों के पास क्वेश्चन पेपर है। तो मैंने उस क्वेश्चन पेपर को देखा, अच्छे से देखा, डिटेल में देखा, तो मैंने ये पाया कि बोटनी यानी वनस्पति विज्ञान से बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं। जैसे बायोलॉजी की एक शाखा है बोटनी, तो उसमें वनस्पति विज्ञान से बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं। तो जैसे पेड़ पौधे के बारे में डिटेल में पढ़ लेना है। आपने देखा है कि पेड़ पौधों से संबंधित कितने क्वेश्चन आए हैं, तो बोटनी से संबंधित। अब ये कहिएगा कि बोटनी कहाँ है, तो ये देखिए, बोटनी के लिए कोई अलग से बुक नहीं लेना है, जो मैं आपको बुक बताया हूँ पहले उसी से आप कर लीजिए, उसी में है। जैसे जीव विज्ञान पढ़ेंगे तो उसमें पेड़ पौधों के बारे में पढ़ना है, वही बॉटनी है, ठीक ना। तो उसको पेड़ पौधे के बारे में जो है वो पढ़ लेना है। अब दूसरा क्या फोकस करना है कि देखिए करंट अफेयर, करंट अफेयर से दस लगभग आठ दस क्वेश्चन आए थे, तो करंट अफेयर को पढ़ लीजिए। लगभग पिछले साल भर का, जैसे कि दो हज़ार तेईस का करंट अफेयर आप पूरा पढ़ लीजिए, या तो आप यूट्यूब के माध्यम से पढ़ लीजिए या फिर बुक के माध्यम से पढ़ लीजिए। अगर किताब के माध्यम से पढ़ना चाह रहे हैं तो एक स्पीडी की आती है नीली कलर की, उससे भी आप पढ़ सकते हैं। वार्षिकांक होती है, उसमें एक वर्ष का सब कुछ रहता है, तो उससे भी आपका कवर हो जाएगा। तीसरी बात मैं करूं कि देखिए इकोनॉमिक्स, अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र से बहुत क्वेश्चन आए हैं, तो अर्थशास्त्र का तो मैं क्लास भी चला रहा हूँ, पांच वीडियोस बैक टू बैक मैं दे चुका हूँ और सारे का पीडीएफ भी मैं आपको दे चुका हूँ। तो दोस्तों अगर उन वीडियोस को नहीं देखा है और आप वह पीडीएफ अभी नहीं पाए हैं तो उन पीडीएफ को भी आप देख लीजिए, डाउनलोड कर लीजिए। कहाँ से डाउनलोड करेंगे? हमारा टेलीग्राम चैनल है PATHSHALA WITH KK, video के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहीं से ले लीजिएगा, ठीक ना। लिंक से चैनल पर जाइएगा और चैनल से पीडीएफ ले लीजिएगा या फिर हमको मैसेज करिएगा, हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। अब इसके अलावा क्या पढ़े, तो देखिए इसके अलावा विशेष ध्यान नहीं देना है ज्योग्राफी पर, क्योंकि ज्योग्राफी से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आए हैं, कम ही क्वेश्चन आए हैं। तो ज्योग्राफी आपने जो पढ़ा उसी को पढ़ते रहिए, ज़्यादा नहीं करना है। तीसरा जो आपको करना है दोस्तों कि आपको संविधान, जिसको आप पॉलिटी भी कहते हैं, संविधान से आपने देखा कि 12 से 13 क्वेश्चन आए हैं, है ना। तो 12 से 13 क्वेश्चन आए हैं, तो संविधान का एक अहम योगदान है bihar police में। तो संविधान भी आपको कर लेना है, अच्छे से कर लेना है, मतलब संविधान पर पूरी तरह फोकस करना। अब बताइए कि संविधान कहाँ से पढ़ेंगे, तो देखिए मेरे द्वारा आपको कराया गया था 50 दिवस 50 टॉपिक, उसमें हमने 10 से 11 वीडियोस दिए हैं संविधान की। तो आप जब संविधान का वीडियोस देखेंगे तो देखेंगे कि KK सर के ही वीडियो से बहुत सारे क्वेश्चन bihar police में आए हैं। तो उन दसों वीडियोस को आप लोग देख लीजिएगा। और हाँ, इस बार जो समय मिला है इसमें भी इसमें भी मेरे द्वारा नया bihar police एडवांस क्लास चलाया जा रहा है, तो सारे सब्जेक्ट मैं इसमें भी करा दूंगा, तो वो पुराना वाला भी देख लीजिएगा और नया वाला भी देख लीजिएगा। होगा क्या कि सोने पर सुहागा होगा, जो आप पहले पढ़ें और फिर ये नए तरीके से पढ़ेंगे, दोनों मिलकर के रिजल्ट तो कोई रोकेगा नहीं अगर आपने ईमानदारी से इतना कर लिया तो। मैं दावे के साथ कह सकता हूं दोस्तों कि अगर इतना आपने कर लिया जो मेरे द्वारा बताया गया आपको, तो bihar police में आपका रिजल्ट जो है वह कोई नहीं रोकेगा, कोई नहीं रोकेगा। तो इन चीज़ों पर आप फोकस करिए। रही बात कि सर क्या हिस्ट्री छोड़ दें पढ़ना और क्या ज्योग्राफी छोड़ दें, तो देखिए छोड़ना कुछ नहीं है। इन जो सब्जेक्ट मैं बताया इन पर विशेष फोकस करना है, और ज्योग्राफी, हिस्ट्री और फिजिक्स और केमिस्ट्री जो है इस पर आप जैसे सामान्य तरीके से पढ़ रहे थे उसी तरीके से आपको पढ़ना है। फोकस ज़्यादा किस पर करना है, तो फोकस आपको ध्यान दीजिएगा, लिख लीजिए, बायोलॉजी की शाखा बॉटनी, बॉटनी पर करना है फोकस, उसी में आप बायोलॉजी पर भी करिएगा क्योंकि बायोलॉजी से भी क्वेश्चंस दिखे हैं। दूसरे नंबर पर आप करंट अफेयर पर करेंगे, करंट अफेयर पर करेंगे दूसरा नंबर। तीसरा नंबर पर आप अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमिक्स पर करेंगे, और चौथा और आखिरी जो कि संविधान या पॉलिटी है इस पर करेंगे। अब रही बात कि हिस्ट्री पर करें या फिर ज्योग्राफी पर करें कि नहीं करें, या फिजिक्स और केमिस्ट्री पर करें कि नहीं करें, तो इन पर भी जैसे आप पढ़ रहे हैं कंटिन्यू रोजाना, वैसे इन पर भी ध्यान देते रहिए। इसके अलावा जो ये मैंने सब्जेक्ट्स बताए हैं इन पर विशेष ध्यान दीजिए। इतना सब कुछ करने के बाद आप प्रैक्टिस सेट निरंतर लगाएंगे ही। और आखिरी में मैं आप लोगों को एक बात बता दूं कि आप लोग अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बिहार पुलिस की एडवांस क्लास तो शुरू हो ही चुकी है। आप एक भी वीडियो मिस मत करिएगा। जैसे पिछली बार बहुत सारे क्वेश्चन आए मेरे इन वीडियो से जो 50 दिवस 50 टॉपिक का हिस्सा है, तो इस बार भी एडवांस क्लास जो है इससे बहुत बहुत सारे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। और हाँ दोस्तों, अगर आप टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, क्योंकि टेलीग्राम पर प्रतिदिन शाम को बिहार पुलिस, बिहार एसएससी और बिहार दरोगा के लिए क्विज कराया जाता है, तो बिल्कुल भी मिस ना करें। टेलीग्राम से भी जुड़ जाएं और यूट्यूब से भी जुड़ जाएं। और कोई अगर जानकारी चाहिए तो कमेंट में लिख दीजिएगा, मैं आंसर देने की कोशिश करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।